हेलो स्टूडेंट्स, हम आज के इस वीडियो में से के बाजार नियम के बारे में विस्तार से जानेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम लोग कुछ बेसिक बातों को जान लेते हैं। अमेरिकी अर्थशास्त्री जेबी से ने अपनी पुस्तक ट्रेट डी इकोनॉमिक पॉलिटिक में बाजार संबंधी जिस नियम को प्रतिपादित किया, उसे ही से के बाजार नियम के नाम से जाना जाता है। से के बाजार नियम के अनुसार पूर्ति अपनी मांग स्वयं उत्पन्न करती है। जेबी से के अनुसार जिस अनुपात में पूर्ति बढ़ती है या घटती है, उसी अनुपात में उत्पादन के साधनों की क्रय शक्ति और मांग भी बढ़ती या घटती है। इस प्रकार मांग और पूर्ति सदैव एक दूसरे के बराबर होते हैं। अब इसे हम लोग समझ लेते हैं। अर्थव्यवस्था में जब किसी वस्तु का उत्पादन किया जाता है तो कुछ साधनों को रोजगार मिलता है तथा उन्हें आय के रूप में मजदूरी, ब्याज तथा लाभ की प्राप्ति होती है। उत्पादन के साधनों को मजदूरी, ब्याज और लाभ के रूप में जो आय की प्राप्ति होती है, उसे वो बाजार से जीवन निर्वाह की वस्तुएं खरीदने में व्यय कर देते हैं। इस प्रकार पूर्ति अपनी मांग स्वयं उत्पन्न करती है। से का बाजार नियम कुछ मान्यताओं पर आधारित है। अब हम लोग से के बाजार नियम की मान्यताओं को देख लेते हैं। से के बाजार नियम की पहली मान्यता है कि बाजार में पूर्ण प्रतियोगिता पाई जाती है। नेक्स्ट है, से का बाजार नियम इस मान्यता पर आधारित है कि कीमतों, मजदूरी तथा ब्याज की दर में लोचशीलता पाई जाती है, अर्थात आवश्यकता अनुसार कीमतों, मजदूरी तथा ब्याज की दर में परिवर्तन किए जा सकते हैं। नेक्स्ट है, से का बाजार नियम इस मान्यता पर आधारित है कि सारी मुद्रा खर्च कर दी जाती है, अर्थात किसी प्रकार का संचय नहीं किया जाता है। नेक्स्ट है, आर्थिक क्रियाओं में सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। नेक्स्ट है, से का बाजार का नियम इस मान्यता पर आधारित है कि बाजार का आकार विस्तृत होता है। नेक्स्ट है, से का बाजार नियम दीर्घकाल की मान्यता पर आधारित है। यह नियम सिर्फ दीर्घकाल में लागू होता है। नेक्स्ट है, से का बाजार नियम इस मान्यता पर आधारित है कि उत्पादन उपभोक्ताओं की पसंद के अनुसार किया जाता है, इसलिए जितना भी उत्पादन होता है वह खरीद लिया जाता है।
अब हम लोग से के बाजार नियम की आलोचना को देख लेते हैं। से के बाजार नियम की पहली आलोचना है से के बाजार नियम की यह अवधारणा कि कुल पूर्ति मांग के बराबर होता है, गलत है, जबकि अर्थव्यवस्था में अति उत्पादन भी संभव है। नेक्स्ट है, से के बाजार नियम की यह अवधारणा भी गलत है कि अर्थव्यवस्था में स्वतः समन्वय आ जाता है। नेक्स्ट है, से के बाजार नियम के अनुसार बचत और निवेश में समानता ब्याज के दर में परिवर्तन होने के कारण होता है, जबकि केन्स के अनुसार बचत और निवेश में समानता आय के स्तर में परिवर्तन के कारण होता है। नेक्स्ट है, से के बाजार नियम के अनुसार मुद्रा केवल विनिमय का माध्यम है, जबकि आलोचकों के अनुसार मुद्रा विनिमय के माध्यम के साथ साथ धन का संचय भी करता है। नेक्स्ट है, से के बाजार नियम की यह मान्यता कि यह नियम दीर्घकाल में लागू होता है, परंतु आलोचकों के अनुसार दीर्घकाल में तो सभी मर जाते हैं। नेक्स्ट है, से के बाजार नियम के अनुसार सरकार को आर्थिक क्रियाओं में हस्तक्षेप नहीं करनी चाहिए, जबकि केन्स ने इस बात की आलोचना यह कहकर की कि सरकार को आर्थिक क्रियाओं में हस्तक्षेप करके समन्वय स्थापित करना चाहिए। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। मेरा आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। हम लोग फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।